हेलो फ्रेंड्स, मेरा नाम है शुभम जौहरी और आप देख रहे हैं Profit Pulse. हाजिर हूँ आपके सामने आज एक ऐसी वीडियो के साथ जिसमें हम चर्चा करेंगे swing trading से रिलेटेड स्टॉक को कैसे ढूंढें और कैसे उसमें अपनी पोजीशन बनाएं और कैसे पिक करके खुद को अपना ऐसे कैपेबल कर लें कि हम खुद से टेक्निकल एनालाइज करना सीख जाएं। तो आज इस वीडियो में हम सिर्फ सीखने का काम करेंगे और मुझे उम्मीद है आप इसी वीडियो को देखने के बाद आप खुद से टेक्निकल एनालाइज करना सीख जाएंगे और चार्ट देखते ही आप पैटर्न को पहचानना सीख जाएंगे। तो चलिए वीडियो में आगे बढ़ने से पहले मैं आपको दिखाना चाहूँगा, मैं, मैंने कुछ वीडियोस पहले भी अपलोड्स करी हैं तो उसमें आप मेरी वीडियोस को चेकआउट कर सकते हैं और अगर आप मेरी वीडियोस पर बने रहते हैं तो आपको कहीं ना कहीं प्रॉफिट ज़रूर बना होगा। तो चलिए आगे बढ़ते हैं। सबसे पहले क्या करना है आपको, सबसे पहले गूगल पर जाना है और गूगल पर आपको टाइप करना है चार्टिंग 44 SMA rising. यहाँ पर आपको देख लीजिए, मैं फिर आपको बता रहा हूँ, यहाँ आपको सर्च ऑप्शन में डालना है charting 44 SMA rising. SMA हमारा होता है सिंपल Moving Average. जो सिंपल Moving Average rising है तो वह वो सारे जो स्टॉक्स चल रहे हैं वो सारे आपको स्कैन करके आपके सामने ला देगा। तो सबसे पहले हमारे पास ये साइट खुल के आएगी, इसमें लिखा होगा 44 SMA rising technical analyse analysis scanner. तो सबसे पहले इस वाली हम वेबसाइट को यहाँ पर क्लिक करेंगे और क्लिक करते ही ये आपके सामने देखिए बहुत सारे स्टॉक्स को आपके सामने स्कैन करके रख देगा। और यहाँ पर आप देख सकते हैं स्टॉक की लिस्ट आपके सामने आ चुकी है और ये कम से कम आपके सामने 21 स्टॉक्स ऐसे आए हैं जो 44 राइजिंग है, जिनका 44 Moving Average rising है। मैं आपको पहले भी बताता हुआ आया हूँ कि swing trading के लिए सबसे best option 44 rising moving average है। तो इसमें देखिए सबसे पहला हमारा जो स्टॉक शो कर रहा है वो State Bank of India show कर रहा है। तो हम इसको चार्ट पर देखने की कोशिश करेंगे एक बार। तो सबसे पहले मैंने चार्ट के लिए अपने ग्रो ऐप को यूज़ किया और यहाँ पर मैंने डाला है इस पर एसबीआई और एसबीआई जैसे मैंने यहाँ पर डाला, यहाँ चार्ट आपके सामने देखिए खुलकर आ गया और इस टाइम आप देख सकते हैं एसबीआई इस टाइम करंट पोजीशन में आप देख सकते हैं कि एसबीआई का जो Moving Average है वो इस टाइम राइजिंग है। देखिए कैसे पहचान करें कि हमें कहाँ पर ट्रेड मिल सकती है। ट्रेड मिलने के लिए मैं आपको पहले भी बताता आया हूँ कि Moving Average rising होना चाहिए और राइजिंग अगर होता है आपका 7 से 8 दिन में आपको पैसा यहाँ पर प्रॉफिट बन सकता है। तो सबसे पहले हमें यहाँ क्या करना है, देखिए आपको मैं मौका दिखाऊं कहाँ पर मिल रहा है। मौका देखिए 44 राइजिंग है, आप ये देख सकते हैं राइजिंग है। उसके बाद यहाँ पर ग्रीन कैंडल ने जैसी सर इस पर सपोर्ट लिया, सपोर्ट लेने के बाद आप देख सकते हैं अगर आपने यहाँ कहीं भी पोजीशन बनाई होगी, देखिए आप देख सकते हैं कि 851 पर आपने कोई भी स्टॉक अगर यहाँ पर बाय किया एसबीआई का, मान लीजिए 851 पर, और ये डेट है चौबीस वो सॉरी छब्बीस जुलाई, तो यहाँ आप देख सकते हैं नेक्स्ट डे ये आठ सौ इकहत्तर तक भी गया और इसके बाद आप देख सकते हैं कि दो से तीन दिन में ही आपको यहाँ पर प्रॉफिट बनता हुआ दिखा होगा। फिर आप देख सकते हैं यहाँ पर मौके आप देख सकते हैं, एक मौका यहाँ पर फिर बना और forty four moving average rising है, आप देख सकते हैं राइजिंग है। यहाँ पर ग्रीन कैंडल ने सपोर्ट लिया, सपोर्ट लेने के बाद आपने जैसे ही यहाँ पर शेयर को परचेज़ किया और जस्ट बूम, ये आप देख सकते हैं कि आपको फ़ायदा हुआ। रेशियो आप जो रख सकते हैं वन इस टू टू या वन इस टू थ्री का रेशियो रख सकते हैं। अब कैसे one is to two, one is to three को समझना है तो वो आप कमेंट कर सकते हैं, मैं आपको पूरा बताऊंगा कि कैसे स्टॉप लॉसेस लगाने हैं। देखिए स्टॉप लॉस ज़रूर लगाइएगा, swing ट्रेडर की ये पहचान है कि वो स्टॉप लॉस का यूज़ ज़रूर करता है। आपको माइंड का यूज़ करना है और स्मार्ट माइंड का यूज़ करना है। आपको ये नहीं करके दिखाना है कि अरे वाह ट्रेड मिल गई और कुछ नहीं होगा अब तो मुझे प्रॉफिट पक्का है। तो ये देखिए सारी प्रेडिक्शंस पे चीज़ें होती हैं और प्रेडिक्शंस पे अगर कोई चीज़ होती है तो वहाँ स्टॉप लॉस का यूज़ ज़रूर होना चाहिए। मैं आपको फिर एक दिखाऊंगा मौका। यहाँ आप देख सकते हैं फिर एस बी आई में, यहाँ पर देखिए, यहाँ अगर S forty four moving average देख सकते हैं, यहाँ पर राइजिंग है। राइजिंग के बाद यहाँ पर सपोर्ट लिया, ग्रीन कैंडल बनी और यहाँ पर आपने कहीं भी बाय किया, जैसे आठ सौ सात रुपये पर छः जून को आपने बाय किया और आप देख सकते हैं उसके बाद आठ सौ सात के बाद आप यहाँ पर यहाँ तक सात से आठ दिन में आप आठ सौ तिरपन पर पहुँच गए। तो ये एक बहुत अच्छी चीज़ है, बहुत अच्छी TECHNIQUE है swing trading वालों के लिए। और अगर आप और भी पीछे देखेंगे तो आपको कहीं ना कहीं ये चीज़ सच साबित होती हुई दिखेगी। आप यहाँ पर देख सकते हैं moving Average rising है, ग्रीन कैंडल बनी और जस्ट बूम। ये देख सकते हैं आपको कि बहुत ज़्यादा यहाँ एक प्रॉफिट बन सकता है अगर swing trading वाले इस TECHNIQUE का यूज़ करते हैं। हमें स्मार्ट माइंड का यूज़ करना है, हमें अपनी कोई वो नहीं दिखानी कि भाई हमें नहीं, हमें तो मौका मिले जिस स्टॉक में उस स्टॉक को पकड़िए। ज़रूरी नहीं है कि आप इस एस बी आई है आज तो आप एस बी आई को ही पीछे पड़े कि नहीं एस बी आई जब तक राइजिंग नहीं होगा मैं स्टॉक को नहीं लूँगा। मैंने आपको TECHNIQUE बता दी कि आप कैसे TECHNIQUE में स्टॉक्स को कैसे ढूंढेंगे, स्टॉक को कैसे स्कैन करेंगे। स्टॉक्स की लिस्ट आपके सामने आ चुकी है, आप इक्कीस के इक्कीस स्टॉक को स्कैन करिए, आप बहुत कुछ सीखेंगे। इक्कीस स्टॉक को जब आप स्कैन करेंगे तो चार्ट को तो पढ़ना आप वेल खुद ही सीख जाएंगे। सामने आपके बहुत सारी ऐसी पोजीशंस बनेंगी, ऐसी बहुत सारे मौके आएंगे जहां पर एक परचेजिंग बनेगी और प्रॉफिट भी बन सकता है। और प्रॉफिट कैसे बन सकता है वो मैंने आपको बताया। और ऐसे ही आप किसी भी बैंक का आप देख सकते हैं। आप जैसे मान लीजिए मैं सेकंड नंबर पे H D F C bank है, तो यहाँ पर मैंने H D F C bank को एक बार सर्च कर लेता हूँ। यहाँ पर मैंने इसको, यहाँ पर मैंने सर्च में डाला H D F C bank, यहाँ मैंने H D F C bank को डाला और यहाँ पर मैंने देखिए चार्ट ये आपके सामने आ गया और यहाँ आप देख सकते हैं कि यहाँ पर भी मौका बना है। आप ये देख सकते हैं ग्रीन कैंडल बनी, moving Average rising है और राइजिंग के बाद यहाँ पर कहीं सपोर्ट लिया, सपोर्ट लेने के बाद आपने यहाँ पर परचेजिंग करी, परचेजिंग करने के बाद जस्ट बूम, ये आप देख सकते हैं कि एक अच्छा फ़ायदा आपको यहाँ पर बना। वहीं आप देख सकते हैं पहले की भी चीज़ों पर moving Average rising मिले, वहाँ आप ग्रीन कैंडल बने और वहाँ पर आप परचेजिंग करें, स्टॉप लॉस का यूज़ करें तो प्रॉफिट बन सकता है। मैं फिर आपसे रिक्वेस्ट करूंगा, मैं किसी भी स्टॉक के लिए डायरेक्ट रिकमेंडेशन नहीं करता हूं, आपको सिर्फ मेरा काम जो है सिखाने का काम है। कल को आप खुद टेक्निकल एनालाइज करना सीख जाएंगे और कहीं ना कहीं आप फिर मुझे भी याद ज़रूर रखेंगे। तो चलिए, वीडियो आपको कैसी लगी प्लीज़ कमेंट में ज़रूर बताइएगा। स्टॉक की लिस्ट बहुत ज़्यादा है, इक्कीस स्टॉक को स्कैन करना एक वीडियो को लेंथ ही हो जाएगा, तो आप भी ये ऐसे TECHNIQUE का यूज़ करके इस स्टॉक को पकड़ सकते हैं। तो वीडियो कैसी लगी प्लीज़ कमेंट में ज़रूर बताएं और किसी भी स्टॉक के बारे में आपको जानकारी चाहिए हो, टेक्निकल एनालाइज चाहिए हो तो प्लीज़ कमेंट ज़रूर करें और मेरे चैनल पर ऐसे ही बने रहें और प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब भी ज़रूर करें। धन्यवाद।